वो आया फेर्लेस कि मेर को मौका मिला ए तर HC मेर को यहां से मारना है और पावर्खरय में ऐसी गेम भई पाकिस्तान से नहीं नहीं देखी दूर दूर तक भई उसने दिखाए कि ऐसे भी खेला जाता है साथ और पाकिस्तान ने क्या मारा है आज साथ ऐफरीका को दिरिज भाई जो हम लग रहा था कि आज के मैच में कुछ हुए गायल शेर जो भरा बैठा हुआ होता है ना और सबसे बड़ी तारीफ मैं मोहमद हारिस की करूंगा दिरिज भाई क्योंकि वह ऐसा लग रहा था कि अचानक से वह आते हैं ठीक है और ऐसी पारी खेल जाते हैं कि पूरी पाकिस्तान की टीम को मोमेंटम मिल जाता है वहां से और शर्म आनी चाहिए बाबर रिज्वान की जोडी को कि भाई वो इस पूरे वर्ल्ड कप में क्या कर रहे थे क्या सो रहे थे किसलिए नंबर वन से भाई क्या अभी तक वो सो रहे थे जब आपकी केमपेणी खतम हो गई है वह बाइटरल के रंस आपके वो सबकॉनेंट पर रंस आपके जहां घुटने तक बाल उड़ उड़ती है उन रंस का कोई फायदा नहीं आए तिकार डिजर्व क्रेडिट शादा आप डिजर्व सबसे बड़ना ट्राम जो आपने टाइटल में मैंशिर करा अन प्रडिक्टेबल पाकिस्तान लेगे नहीं काई एक सबस दिल साख खिलालो आपने साज मसूद आपने खिलाया आपने सबको मोगा दिया भाई मुहमद हैरिस को दो तीन मोगा आप देके देख लेते उनका इ विकट गिर रही है मतला दस में जैसा कि अमने उसमें पिछले हो लाइ में थम भी दिया कि पाकिन ट्रवल क्योंकि चार विकट गिर जुब है उसके बाद दस में इस तरीके से पिटाई हुई कितने भी एक्स्विरेंस कितने भी रन बनाये है उस इंसान ने डोड़ है मैज में जैसे अप्रोच होनी चाहिए भाई हार या अमार पहली चीज उस बंदे पर कोई प्रेशर नहीं है ठीक है उसको पता है कि भाई फकर आ जाएंगे या कोई आ जाएगा तो मेरी जगा खत पताने की चीज़ का प्रेशर आपके पास शादाब ना जाएंगे या लग रहा ता जाए है या लग रहा तो आप बनागे टीम है कि भाई ने लेग में बोल नहीं करनी आप जिंबावे के खिलाब देव जैसे बोल हुए आज ही बोल हुए तो अलकिसी ओविस्टम के बार कि जब आप फिलिक की करते रहों गया इसको एल लग या फाइल लाइक का मार ते लोगे भाई टीम ही प्लान